आल्राइट गैस सुवह यहां पर टाइम आ चुका है सॉल्यूशन बनाने का एक्सराइज वन का गैस अगर आप लोगों ने अभी तक सी प्रोग्रामिंग लैंग्विज की प्लेइस्ट को एक्सराइज नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में जाके उसे जल्दी से सुवह यहां पर आप लोगों को बताना चाहूँ गा कि मैं इस वीडियो के बाद सारे सारे लोगों को जीतने भी लोगों ने को सॉल्द तो मैं आपर आ जाओंगा नीचे comments में और comments में आने के बाद मैं करूँगा क्या कि नीचे आकर आप लोगों को यहाँ पर आपके comments को sort कर लूँगा ठीक है और sort करके newest first कर दूँगा और इसको मैं जार रोक देता हूं अभी वीडियो को और मैं आपको shout out बात में दूँगा ल यहाँ पर अभी complete कर लिए 19 वीडियो तो यह हमारा 20 वीडियो होने वाला है तो मैं आपर करूँगा क्या tutorial20.c के नाम से एक program बना लूँगा और मैं आपर करूँगा क्या main.c में आकर इसको copy करूँगा और यहाँ पर इसको paste कर लूँगा ठीक है तो मैं आपर एक काम enter the number you want multiplication table of ठीक है यह किया मैंने अब उसके बाद क्या करूँगा और इसी बाते मैं scanf का इस्तेमाल करूँगा और scanf का इस्तेमाल करके मैं यहाँ पर लिखूँगा percentage de और मैं ampersand num यहाँ पर input ले लूँगा ठीक है मैं यहाँ पर करूँगा क्या लिखूँगा int num यानिक ए मेरा क्या जो भी user input करेगा ठीक है तो अब मैं आपर क्या करूँगा लिखूँगा printf और उसके बाद मैं आपर लिखूँगा multiplication table of percentage d is as follows मैं आपर कर क्या रहा हूँ multiplication table for print कर रहा हूँ अब यहाँ पर backslash and लगा दूँगा ठीक है यह किया मैंने यह करने के बाद अब मैं क् multiplication table of 6 लिखा तो मैं इतना run करके देखता हूँ एक minute अभी फिर हम देखेंगे आगे हमी क्या करना है मालू मैंने 5 लिखा तो यह कह रहा है multiplication table of 6 is as follows अब क्या था कि जब मैंने आप लोगो को यह exercise दी थी तब मैंने आप लोगो loops के बारे में नहीं बताया था तो आप लोग क् इसको कर सकते हो लेकिन बिना loops के खitarना फोड़ा सा यह पर efficient नहीं रहेगा लेकिन तब भी कर सकते हो नामुम्किन नहीं है तो मैं आपर लिखोंगा %d और ऊसके बाद मैं लिखूंगा x फिर मैं लिखूंगा 1 is equal to %d और यहां पर मैं क्या करूंगा लिखूंगा यह करूँगा तो यह कह रहा है 5 की रिखनी है तो 5 वन्स रफाइव आ गया अब आप Ctrl D जो की Visual Studio Code का shortcut है उसको use करके यहाँ पर इसको 2 बना सकते हो उसके बाद यहाँ पर 3 बना सकते हो यहाँ पर भी आप लोग 2 बना सकते हो फिर 3 बना सकते हो फिर 4 बना सकते हो 4 फिर 5 फिर 6 और इसी तरह 7, 8, 9 के लिए आप लोग कर लेना लेकिन मैं भी यहाँ पर कर क्या रहा हूं मैं simply यहाँ पर इसको अभी इतने numbers के लिए करता हूं तो मैं इसको अगर print करूँगा यहाँ तो 7 की table यहाँ पर मैं इस तरह print कर रहा हूं लेकिन यह efficient तरीकर नहीं है ठीक है मैं कर लोगों यहाँ पर इसको लूप से करके दिखा हूंगा लेकिन जितने लोगों ने भी लूप का इस्तिमाल किया या नहीं किया आप में से बहुत सारे लोगों होंगे जिन्होंने क्या किया होगा इसको exercise art के बाद sorry video 8 के बाद जो loops वाले वीडियो उसको देखने के बाद व वीडियो देख रहे हैं उनको भी loops आते होंगा उन्होंने भी loops यूज कर लिए कोई issue नहीं है ठीक है लेकिन मैं यहाँ पर इस exercise के लिए जिस इंसान ने loop इस्तिमाल किये और जिस इंसान ने loop इस्तिमाल नहीं किये उन दोनों का मैं बराबर मानूंगा ठीक है तो मैं आपर भी क्या करूँगा कुछ इस तरह लिखाए और यहाँ पर आई चल रहा है तो मैं आपर आई लिखाए तो मेरा लिखोंगा तो मेरा दूसर नंबर इक अ होगा और उसके बाद यहां पर नम इंटू आई लिख दूँगा और आई को मैं काम करूँगा आई प्लस वन मुझे करना पड़ेगा यहां फिर वन से लेकर 11 कर दूँगा इसको यह भी आप कर सकते हो ऐसा करोगे तब भी आपकी अगर आप लोग आई को 0 से स्टार्ट कर रहे हो तो आप लोगो को यहां पर आई प्लस वन लिखना पड़ेगा और इसको 10 पनाना पड़ेगा चूँकि आई फिर आपका 0 से लेके 9 तक जाएगा तो आप लोगो 0 प्लस 1 से multiply करना पड़ेगा तो वो चीज़ आप ध्यान रखना अगर आप लोग for some reason print करना चाहते हो six multiply by zero कितना होता है five multiply by zero कितना होता है तो वो आप कर सकते हैं तो आप मतलब crux समझ गए इस exercise का क्या था एक simple सी exercise थी compare to हम लोगों ने जो स्टफ आगे पड़ा जैसे कि हम लोग ने go to break follow by loop do by loops functions type casting के सब चीज़े पढ़ी है उसके compare में अभी यह जो वीडियो है यह आप लोगों बहुत असान लग रहा हूँ लग रहा हूँ कि क्या यारी तो बहुत ही अगर आप लोगों को नहीं लग रहा है इसा तो मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि गला था क्योंकि अभी हम इसकी इनिशल स्टेज में स्कोर्स की जितनी भी लोगों ने challenge accepted और code लिखा है उन सबको मैं भी shout out देता हूँ एक एक इंसान को shout out दूँगा मैं किसी को मैं इस नहीं करूँगा तो solution video का मतलब मेरा मकसद यह रहता है कि मैं आप लोग के साथ interact करूँ और आप लोग को भी लगेगी हायर में सुनना हूँ तो बिलाल एमत, सस्पेंसामी, एम्यूज चैनल, प्रतियूश प्रताप सिंग और इनके exam चल रहे है देखो यार अगर exam बगएरा चलना है आप लोग अराम से, हाँ, procrastinate मत करना है, यह नहीं कि मैं आज नहीं देखूँगा यार, Code with Harry तो है ही, Code with Harry तो चैनल यूट्यूब पे है ही, एक साल के बाद देख लोगा, नहीं वह attitude आप लोग का गलत है, वह एकदम गलत है, आप लोग अपना time waste कर लिए हो, आप लोग को बहुत ही smartly utilize करना है, और जल्दी से जल्दी, देखो जितनी जल्दी आप चीजों को complete करोगे, उतना जल्दी आप आगे जाते जाओगे, उन लोगों से जो कि आपकी same age में, अगर आप 15 साल के हो, आपने python का course complete कर लिया, आप लोगों ने, मैंने python का virtual assistant बनवाया हूँ है, Jar complete कर लिया, तो आप में और आपकी उम्र वाले same logo में, एक gap create हो गया, आप लोग उनसे far better बन चुके है, क्योंकि आप लोगों ने वो सारी चीज़े कर लिया है, तो यह सिर्फ यहाँ पर चीज़े matter करती है, ज्यादा इन सब चीज़ों में नहीं गुसना चाओँगा, वाप इस तरह कर सकते हो, code post, और मैं क्या करूँगा, अभी इसके बाद, इस वीडियो को बनाने के मद, मैं एके करके सब के comments में जाऊंगा, और देखूँगा कि, क्या-क्या आप लोगों ने, अगर मुझे लगेगा कि हाँ आप लोगो कुछ change करना चाहिए, तो मैं आपर थोड इन क्या, राहू लेन का नाम राहू लेशार, और इन्होंने comment भी post किया अपना, फिर the health is wealth है, फिर मुहमद अरक्वाम है, फिर अभी राज है, फिर इसके बाद learn है, प्रिया तयादे है, अब आकाश प्रधान, I hope मैं आपकी नाम को सही pronounce कर रहा हूँ, मुहमद यासिर, और इसके बाद आकाश, गुपता, अक्षे, मंगल पारा, जॉब्स अड़ा, अक्षेल मंगल पारा, रहा है, काफी, दो-तीन बार post किया है, फर्स्ट बॉल पर छक्का दे दिया, ठैंक्स यार, और प्रधम सोनी, दी यूनिवर्स, फैजान आलम, शुबम जैसवाल, सद्दाम हुसाइन और यादव, जीद कुमार, अशुक कुमार, जिंदल गेमिंग, फैजान आलम, शुबम हुसंइन, अब कुछ लोगों ने दो-तीन वर्जन पोस्ट किया है, दो मुझे देखना है, कि इन्होंने क्या किया है, दो-तीन वर्जन स gef न भी पोस्ट किया है, उसके ले ACT ने एकदम बिल्कुल सई से पोस्ट किया है इसको जितना सीखाया गया था उतना किया है लूपस वगर इस्तिमाल नहीं किये हाला कि मुझे पता है इसके लिए आफ काफी पहले से सी प्रोग्रामिंग करते हैं लूपस आते होंगे लेकिन तब भी उन्होंने एकदम मेंटेन करके रखें चीज़ें कि यहां तक इतना सीखाया उतना मैं अप्लाय करूंगा इसके बाद नभील अश्राफ है अब्दुल वहाब है और दीपक आहर है पी शोबा अजय पुराबिया यश्चोधरी सस्पेंस आर्मी और वंश नयक अपने आपको भी शाउट ओट जा रहा है यहां ठीक भी जा रहा है तो कम से कम लेट मी नो उसलिए रहेगा कि मैं मुझे पता रहेगा कि हाँ आप लोग की जो एक्ष्टेशन है उसके हिसाफ से कोर्स चल रहा है इस कोर्स को बनाने का में मकसद यही है कि काफी चीज़े चेंज हो चुकी है मैंने मुझे काफी लोगों ने बोला मिने बस कॉल्स आती है कि हमारे वा को अच्छा लग रहा है कोड्स और वीजल स्टूडियो कोड में कोड रना रही है सारी चीज़े एक्स्टेंशन वगएर इंटैलिसेंस यह सब चीज़े आप यूज कर रहे है और मॉडन वे में सी सीखने में आप लोग सफल हो रहे है और आप इंट्रेस्ट ले पा रहे है सी में सबसे ज़ादा इंट्रेस्ट अच्छा करता हूँ कि आप लोग को एक कोर्स पसंद आ रहा होगा और उसी के साथ-साथ मैं आने वाले जो वीडियो दूँगा उसमें आप लोग चैलेंज को एक्सेप्ट करते हुए आप लोग एक्सेशन ही सॉल करेंगे आने वाली वीडियो में हम थोड़ा सा डिफिकली लेवल को बढ़ाएंगे और क्वेश्चन की क्वालिटी को इंप्रूफ करेंगे ताकि आप लोग अच्छी तरह सीख पाएं सी प्रोग्रामिंग लेंगवजिज अभी तक क्या है आप लोग का फीडबैक आप मुझे जरूर बताई इस वीडियो में इतने ही में आशा करता हूं कि आप लोग को समझ में आयोंगे सारी की सारी चीजें सो थैंक यू सो मच गाइस वाचिंग इस वीडियो इस वीडियो को लाइक करना मत बूलना एंड आय विल सी यू नेक्स ताइम